नेक्स्ट टॉपिक है area vector. देखो वैसे तो हम एरिया को क्या मानते हैं, स्केलर क्वांटिटी मानते हैं। जैसे अगर इस बोर्ड का एरिया पूछा जाए तो आप क्या बताओगे, लेंथ इंटू विड्थ। ये क्या हो गया, इसका एरिया हो गया। अब इसकी वैसे तो कोई डायरेक्शन नहीं होती, लेकिन Physics में क्या होता है, कई दूसरी चीज़ों को डिफाइन करने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए हम एरिया को वेक्टर क्वांटिटी कंसिडर करते हैं। तो अगर एरिया को वेक्टर क्वांटिटी आप कंसिडर करोगे तो उसकी डायरेक्शन क्या होगी। तो सबसे पहले हम एक प्लेन सरफेस की बात करते हैं। मान लो ये कोई प्लेन सरफेस है, तो ये जो प्लेन सरफेस है इसके लिए एरिया की डायरेक्शन मानी जाती है हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड। फिर सरफेस के परपेंडिकुलर भी दो डायरेक्शन हो सकती हैं, इनवर्ड और आउटवर्ड। तो इनमें से कौन सी चूज कर रही है अपने, आउटवर्ड वाली। तो इसका मतलब किसी भी सरफेस एरिया के लिए जो एरिया की डायरेक्शन होगी वो हमेशा एरिया के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी। तो ये area vector की डायरेक्शन होगी। अगर पीछे वाली सरफेस की बात करेंगे तो पीछे वाली सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में area vector की डायरेक्शन कंसिडर की जाएगी। समझ में आई? अच्छा, कई बार एरिया की जो डायरेक्शन है उसको बताने के लिए हम एक यूनिट वेक्टर यूज़ करते हैं जिसको बोलते हैं नॉर्मल यूनिट वेक्टर। जैसे मान लो ये जो सरफेस है इसका एरिया है ए, ठीक है, तो ये जो area vector ए होगा इसको हम ऐसे लिखेंगे ए इंटू एन केप। यहाँ पे एन केप क्या है, एन केप को हमने बोला नॉर्मल यूनिट वेक्टर। क्या बताएगा ये, ये इस एरिया की डायरेक्शन बताएगा। जो नॉर्मल यूनिट वेक्टर है, नॉर्मल मतलब परपेंडिकुलर, नॉर्मल यूनिट वेक्टर का मतलब होता है ऐसा एक यूनिट वेक्टर जो सिर्फ डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा, क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड तो वन है। अगर इसको आप किसी से भी मल्टीप्लाई करोगे तो उसके मैग्नीट्यूड पे तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं। ये सिर्फ डायरेक्शन को बताने के लिए यूज़ किया जाता है। और इसकी डायरेक्शन क्या होती है, हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में कंसिडर की जाती है। तो जो नॉर्मल यूनिट वेक्टर है इसकी डायरेक्शन यानी एन कैप की डायरेक्शन हमेशा किधर होगी, सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड। ये तो एक प्लेन सरफेस के लिए area vector हमने डिफाइन किया, सिंपल एकदम। लेकिन अगर कोई टेढ़ा मेढ़ा ऑब्जेक्ट होता है इस टाइप का, तो उसके लिए area vector कैसे डिफाइन करते हैं, टेढ़ा मेढ़ा ऑब्जेक्ट है कोई ऐसा, तो इसके लिए आप इसकी सरफेस पे छोटे छोटे एरियाज में इसको डिवाइड कर लो। ये एक छोटा सा एरिया हो गया, ये टेढ़ा मेढ़ा ऑब्जेक्ट है, लेकिन इसकी सरफेस पे एक छोटा सा एरिया हमने कंसिडर किया जो एकदम फ्लैट है, एकदम कैसा है, प्लेन है एकदम। तो ये वाला जो सरफेस एरिया है, मान लो एक छोटा सा एरिया है, इसलिए इसको मैंने डी एस ऐसा बोल दिया कि ये स्मॉल एरिया एलिमेंट क्या है, डी एस है। अब इसकी डायरेक्शन क्या होगी, तो इसकी डायरेक्शन हम बता सकते हैं इजीली, सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड, और इसको हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे, एन केप से, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पे area vector की डायरेक्शन बतानी है तो यहाँ पे मैं एक छोटा सा एरिया एलिमेंट कंसिडर कर लूँगा डी एस, और इसकी डायरेक्शन क्या होगी, सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड यानी कि नीचे की तरफ। अगर यहाँ पे अगर बताना हो कि यहाँ पे जो सरफेस है उसका area vector किधर होगा, तो यहाँ पे एक छोटा सा एलिमेंट ले लो, इसकी डायरेक्शन क्या होगी, सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड। समझ में आ रहा है क्या? अगर आपको कोई टेढ़ा मेढ़ा ऑब्जेक्ट दे रखा है और उसके लिए पूछे कि भी बताओ कि area vector की डायरेक्शन क्या होगी, तो हम उस पूरी सरफेस को छोटे छोटे एरिया एलिमेंट्स में डिवाइड कर लेंगे। और हर एक जो एरिया एलिमेंट होगा उसकी डायरेक्शन क्या मानी जाएगी, हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में। जैसे इसको लिखना हो ds वेक्टर को, यानी कि ये जो स्मॉल एरिया एलिमेंट है अगर इसको वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, ds into n cap. N cap क्या है, नॉर्मल यूनिट वेक्टर। समझ में आ रहा है आपको? ठीक है, तो area vector की डायरेक्शन याद रखनी है, हमेशा एरिया की डायरेक्शन सरफेस के परपेंडिकुलर आउटवर्ड डायरेक्शन में मानी जाती है। ऐसा हमने मान रखा है, है ना, इसका कोई स्पेशल रूल नहीं है कि आप इनवर्ड क्यों नहीं मानते, आउटवर्ड ही क्यों मानते हो, इसका कोई रूल नहीं है। हमने दोनों में से एक डायरेक्शन चूज कर रखी है। कौन सी डायरेक्शन चूज करी, परपेंडिकुलर आउटवर्ड। तो हमेशा अब हम वही डायरेक्शन कंसिडर करेंगे। और एक और बात याद रखो area vector के लिए, अगर किसी न्यूमेरिकल में या किसी भी टॉपिक में अगर आपने area vector की डायरेक्शन, जैसे मान लो ये प्लेन सरफेस है, आपने इस वाले एरिया को कंसिडर किया तो इस एरिया के वेक्टर की डायरेक्शन इधर होगी। तो अब पूरे न्यूमेरिकल में, पूरे क्वेश्चन में या पूरे टॉपिक के अंदर अब आपको यही डायरेक्शन कंसिडर करनी है। उसको बार बार चेंज नहीं करते कि एक ही क्वेश्चन में आप कभी ये मान रहे हो कभी ये मान रहे हो, ऐसा नहीं करना है। आपकी मर्जी, आप ये मानो या ये वाली सर area vector की डायरेक्शन मानो, लेकिन एक बार आपने डिसाइड कर लिया, एक बार आपने फिक्स कर दिया, तो फिर उसी डायरेक्शन को आपको पूरे न्यूमेरिकल में, पूरे क्वेश्चन में फॉलो करना है। ठीक है, ये इसके लिए याद रखना है।